नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का फिर से Appni Sikhsha में। मैं हूं आपके साथ अजीत नाइक। जैसा कि दोस्तों हम सभी रहते हैं tea garden area में। यहाँ पे काम करने की जितने भी प्रक्रिया है इसमें मजदूर के रूप में एज ए वर्कर हमारे माता पिता ही काम करते हैं। अब ये तो रह गई बातें यहाँ पे काम करने tea garden area में जितने मेहनती काम है वे सभी हमारे मजदूर लोग करते हैं, हमारे माता पिता सब करते हैं। लेकिन इन सभी को छोड़कर भी tea garden area में कंपनी को, मैनेजमेंट को कुछ पढ़े लिखे लोगों की भी आवश्यकता होती है कंपनी के लिए सहायक रूप में। दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे ऐसे ही पढ़े लिखे लोगों के लिए जॉब वैकेंसीज के बारे में tea garden कंपनियों में। दोस्तों चाय बागानों में ऐसे 3 सेक्टर जिन पे पढ़े लिखे लोगों की आवश्यकता महत्वपूर्ण रूप में पड़ती है। तो चलिए जानते हैं फिर क्या है ये जॉब वैकेंसियाँ और समझते हैं इसके लिए क्या क्या क्वालिफिकेशन के आधार पर क्या क्या एक्स्ट्रा क्वालिफिकेशन की आवश्यकता होती है, आपको क्या क्या अभी से ही प्रिपेयर कर लेने चाहिए। तो चलिए फिर जानते हैं और वीडियो पर बनते हैं। पहला है हॉस्पिटल डिपार्टमेंट। यहाँ पे 3 जॉब वैकेंसी के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। पहला है कंपाउंडर, दूसरा है नर्स और तीसरा है ड्रेसर। अगर बात करें कंपाउंडर के जॉब की तो इसके लिए क्वालिफिकेशन आपका 12 पास होना चाहिए और साथ में डी फार्मा कोर्स कंप्लीट होना चाहिए। दूसरा है नर्स, जो कि लड़कियों के लिए है। अगर इस जॉब के लिए क्वालिफिकेशन की बात करें तो आप 12 पास होने चाहिए और साथ में जीएनएम का कोर्स कंप्लीट होना चाहिए। यह कोर्स मेडिकल फील्ड में एक डिप्लोमा कोर्स है जो आप कर लेंगे तो आपके लिए बहुत ही बेहतर होगा, ताकि आपको आसानी हो इस जॉब के लिए। तीसरा है ड्रेसिंग करने वाले कर्मचारी के जॉब के लिए डॉक्टर के सहायक रूप में। इसके लिए क्वालिफिकेशन की बात करें तो आपका 10 पास होना चाहिए और साथ में आपका सीएमडी यानी कि सर्टिफिकेट ऑफ मेडिकल ड्रेसर का कोर्स कंप्लीट होना चाहिए। ये तो बात थी हॉस्पिटल डिपार्टमेंट की। अब बात करते हैं टी फैक्ट्री में जॉब वैकेंसी के बारे में। टी फैक्ट्री में मुख्य रूप से इलेक्ट्रिशियन की आवश्यकता होती है। अगर इसके लिए इस जॉब के लिए क्वालिफिकेशन की बात करें तो आप 12 पास होने चाहिए और साथ में किसी भी टेक्निकल इंस्टीट्यूट से आपका इलेक्ट्रिशियन का कोर्स कंप्लीट होना चाहिए, जिससे कि आपको जॉब मिलने में सुविधा हो टी कंपनी में यानी कि टी फैक्ट्रियों में। अब बात करते हैं तीसरा सेक्टर जॉब वैकेंसी के लिए तो टी फैक्ट्री ऑफिस है, जहां पर बागान के सारे हिसाब किताब होते हैं। यहां पर बहुत से स्टाफ की आवश्यकता होती है। आप यहां पे क्लर्क या जिसे हम बागान के बाबू कहते हैं, इसके जॉब के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। इस जॉब के लिए क्वालिफिकेशन की बात करें तो आपका ग्रेजुएट होना चाहिए, यानी कि बैचलर डिग्री कंप्लीट होना चाहिए। और साथ में अगर आप कंप्यूटर नॉलेज रखते हैं तो बहुत फ़ायदा होगा इससे। मेरा सुझाव यह है कि आप ADFA यानी कि advance diploma in financial accounting का कोर्स भी कर ले तो बेहतर होगा। और कंप्यूटर में अगर आप एक्सेल का काम अच्छे से समझ जाते हैं तो और बेहतर होगा इस जॉब के लिए। तो दोस्तों, इसी प्रकार से आप अपने क्वालिफिकेशन के आधार पर चाय बागानों के इन विभागों में जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और दोस्तों, जो जो मैंने एक्स्ट्रा कोर्सेस के बारे में कहा वो सभी भी आप कर ले ताकि आपको उस जॉब के लिए सुविधा हो। अगर दोस्तों आप क्वालिफिकेशन रखते हैं रिक्वायर्ड के आधार पर और इसके साथ में जो भी मैंने अभी बात की एक्स्ट्रा कोर्सेस के बारे में अगर आप कर लेते हैं तो क्या है कि डुअर्स में इतने सारे चाय बागान हैं, कहीं ना कहीं आपका सिलेक्शन हो ही जाएगा। दोस्तों, अगर आपको लगता है कि ये मेरी सारी बातें जो आपको मैंने अभी बताई है जानकारी लगे तो इसे ज़रूर शेयर करें अपने दोस्तों को, ताकि वे भी प्रिपेयर कर सके जॉब के लिए। बस मैं यही चाहता हूँ कि चाय बागान के रहने वाले लोग शिक्षित होते हुए भी कुछ कुछ जानकारी उनके पास नहीं होती है, तो मैं उनको शिक्षित करना चाहता हूँ ताकि आप भी आगे बढ़े और आपके बच्चे भी सही जगह में पहुंच जाए। बागानी क्षेत्र में बहुत सारे कामकाज ऐसे हैं जिनमें पढ़े लिखे लोगों की आवश्यकता तो पड़ती ही है। तो बस अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ अच्छी जानकारियों के साथ। तब तक के लिए आप सभी को जय हिंद।